बेनों भाईयों आपका सौगत है जो अभी 22 लेक्स का है 22 लेक्स का है हलो फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग तो कल हमने एंड किया था इसी यहीं जगा पे मेरी फेवरेट वालकनी अभी सुबह के बजगे हैं 12 बच के 35 मिनट कह सकते कि दुपैर का समय हो चुका है हम रेडी हो चुके है कल जो चीज के लिए इंतिजार कर रहे थे और रिसर्च कर रह है तो आज फिर से जा रहे हैं अब जा रहे हैं गुरू ग्रहम में तो मैंने इस से पहले कि यहां का फ्लैट काट आपको टूर भी दे और बुआ जी से भी मिलवाए और कल बुआ के लिए जो लेके आयते ना साउंड बॉक्स जो उन्होंने मंगवाया था तो वह भी आपक कि जूम करता हूं थोड़ा दिखाता हूं आपको यह देखिए और सामने देखी एक क्रेन में आपको जूम करके दिखाता हूं थोड़ा यह वल लिखा हुआ है यह शायद जो है वह डानी जी की लग रही है मेरे को आपकी पता नहीं बड़े-बड़े इंवेस्टर से भी कुछ भी कर सकते हैं तो यह नोड़ा का एरिया है बहुत ही सुकून मिलता है तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको मिलवाना चाहूंगा मेरी बुआ जी से और इनका गाडन टूर भी आपको दिखाता हूं यह देखी गाडन तो मिलिए मेरी बुआ जी से इनका नाम है रव पहले कंटीडिव करते गाडन की तरफ तो बुआ जी बताओ कौन-कौन से अपने प्लांट्स लगाए हैं यह सौंग ऑफ इंडिया दोनों विराइटी मनी प्लांट प्री पत्ता पैंसिल कैक्टस लेडी पाम मनी प्लांट यह क्या बुलते हैं फुटबॉल लिली है इसके मेरे को खूब डाटा म्यूजिक के वामने में अम लोग ड़ते थे कि आप बुआ आई है सबकी शामत आई है अभी तो बुआ बहुत प्यार करती है अब समझ में आता है कि वह डाट क्यों थी अगर वह डाट ना होती तो आज से म्यूजिक में भी न होते और शैद व्लॉक बिना बना रहे होते हैं ये भी आुका यू को जब आ य सार इसको हजार वैसे बोलते हैं और क्या बोलते हैं क्या बता और इन्हों ने लो जई जो है हिस दिए wise और इस पाटासिश दो चलो घर के अंदर चलते हैं और आपको इनका कुछ म्यूजिक भी सुनाते हैं हर्मोनियम से बजन एक्चुली में लिए किरतन करती हैं कॉपिराइट भी नहीं आएगा किरतन और वह जो सौंडबोक्स लाइते हैं वह उसका अंबॉक्सिंग भी करते हैं आजी बुआ सभी का वेलकम करो चलो आज हो तो यह बुआ का हॉल है वो देखे की बोड रखा हुआ है इन्होंने और यहां पर देखें गैलरी एक किचन है यह और रूम है थी भी एच के इनका फ्लैट है वह एक फ्रेंच वली खिड़की होती ना वह है अच्छा है यह जो गैलरी है ना आपकी जाए गैलरी विलकुल वैसे लग रहा है कि जैसे जबलपूर में आपका घर नी था पुराना वाला तो वैसे ही गैलरी बिलकुल वैसी शू हो रही है अब यह आगए यह हमारे उंकल जी है अंकल जी सारे वीवर्स को साश्रीकाल बोलो साश्रीकाल जी इन का देखो के लिए इद्दध एक्टिव यह अंबोक्सिंग करते हुए उपको वैसे इस प्रोड़क्ट का बहुत इंतजार था काफी लंबे समय से लाइए मैं पकड़ ले तो वो डबा देता है अहा सौंडबोक्स आगया बार यह अब आपको एक चीज दिखाता हो इसमें क्लैमेक्स इसके साथ माइक भी निकला है और इसको वहम करते हैं तीन आटपूट है और ब्लुूतुत भी एक रोके नाइट कर सकते हैं और अंकल जी हमारे जो है मैं लड़ाई लड़ रहा हूं आपके लिए चलो जी इंट्रोडक्शन ओगे एक शौट सा बुआ जो है हमारे पोथी साहिब कहते हैं तो आप पोथी को खोल के जो भी हैं जो भी हैं जो करते हैं सब के आगे गुर्बाणी कीरतन को साथ साथ आप माइक भी दे सकते हो हेल्प करते हुए एक सिमर प्यारे काल कलेश लोग मोग माँ पोचल तारे एक सिमर प्यारे क्या वाद है एक सिमर यारे येस थांक यू सो मच बहुत अच्छा लगा साथ में सभयोगी हमारे अंकल जी तो चलते हैं यहां का व्यू भी देखते हैं यहां पर भी अच्छा व्यू है यह देखें ब्लोक्सी-ब्लोक्स प्लैक्स टाइप के होते है ना वो है विलाज होते होंगे औरको में जूम करके दिखाता हूँ पूरी सोसाइटी है बहुत बड़ी सोसाइटी है पंच्छील यह देखे है कि इती बड़ी है और यह देखी आकी रोड नीचे देखे ऐसा लगता विल्कूल डिबी जैसे घाड अब आपको बताना चाहिए विलोग को देखते देखते इनको भी बड़ा शौक है कि इतन का जो है वो चैनल स्टार्ट करने जाने के मूड में है और यह बहुत जल्दी की तन के छोटे-छोटे क्लिप्स भी स्टार्ट करेंगी और की तन का आपको टुटोरियल भी देंग और बाकी हिंदी में कुछ आप टुटोरियल बनाओगे कि सिर्फ गुर्बाणी किर्थन हिंदी में भी और यहां पर सोसाइटी में न यह प्यानू भी सिखाना स्टार्ट कर दिया है तो गाइड लेती रहती है पहले इनोंने हमें सिखाया अब इनको हम सिखा रहे हैं अला जब गोह है अशोग एकिमरीजोर है समझद्रीयों समझ थे और आपका मल लगए रहो यह पुछारी मन लगाना पड़ रहा है चलो चलते हैं बाहर यह हर्याली देखिए काट्य करीम की कला कि मैं जुब रात को आया था ना तो यह चेस विगारे सारा कुछ कवर किया था लेते हैं गोल-गोल राउंड इसका आप खेलते हैं यहां पर बास्केटबॉल बास्केटबॉल मैं नी किलते हैं बच्चे लोग खेलते हैं यहां के अच्छा अच्छा ओके यह पीचे वली गास पीचे वली घास तो दिखरी है चिश्मा उतर जाएगा इद्धम है बहुकुल बहुकुल चिश्मा उतर जाएगा आई ड्राप भी नहीं डालना पड़ेगा यहां पर टोटल कितने टोवर हैं यहां टोटन नाइन टावर हैं यह है स्वेग वे 24 फ्लोर हैं और एक फ्लोर में कितने हैं एक फ्लोर में चार है तो महांगे जलिए 24 इंटू 4 तरी करीब 96 है यह कलब है कलब के सामने स्विंग बना हुए जिम हैं टेबल टैनिस हैं बैंट मिंटें भी यह अच्छा और यह बच्छों के लिए हैं बिल्ड आज तो बिल्कुल ही हम लोग ने जा रहे हैं वहां काम भी है वहां पर जो में मकसद के लिए हैं आज तो बिल्कुल ही हम लोग ने कासा ग्रींज का जो है प्रोमोशनल वीडियो बना दिया है बट इस नोट पेड यह हमारी तरफ से था तो अब यह आगे जो है एक्जिट पॉइंट है और इधर ही हमारी कार भी खड़ी ओके अंकल जी मिलते हैं फिर से बहुत जल्दी पहरी बोना थेंक्यू थेंक्यू थ इक गूगल किया था कल उनसे बात हुई थी तो वाप गुरू गराम में बुला रहे हैं तो कल हमायते नुईडा नुईडा से गए पुरानी दिली पुरानी दिली से गहते रोहनी साइट रोहनी से फिर दुबारा सदर बजा से सीधा गई सोनी पत सोनी बत से आया फिर नु अब चलते चलते मेरे पर एक चीज दिखा दुबए का फ्रेम का कॉपी बन रहा है थी फ्रेंट्स रस्ते में जाते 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 जिसके लिए मैं आया था एक काम और था क्योंकि जैट स्कायर का पियानो का थोड़ा डिकत में भी था और मेरे को पियानो का कुछ पार्ट्स के बारे में बात भी करनी थी तो चलते हैं आपको दिखाते हैं पियानो वर्ल्ल देखते हैं आपको कौन-कौन से क्या-क्या पियानो है और पियानो से रिलेटेड कुछ बात भी कर चलते हैं अंदर थीव म्यूजिक प्यानों अभीवेर पहले से बहुत चेंज हो गया है एलो हलो वाट्स अगुद नेम निकल निकल जी अलाकि हम लोग तो पास साथ साल जो है कोंटेक्ट में है कैसे आप आफ्टर लॉंग टाइम एक्चली कहा है कि अपना जो जेट्सकर में जो प्यानो है न उसकी स्ट्रिंग थोड़ी दिक्कत आगी और ट्विनिंग मेरे को करानी है करवाला पीस कहां पर है मुझे थोड़ा सा आप डिटेल बताएंगे कानपूर में जो प्यानो लगा हुआ है अच्छा जी एल जी एल टें मॉड़ी का तो मैं जब जब मैं बजा रहा था था ना विकेंड पे तो इसका ए नोट खराब हो गया था और दी शाप में थोड़ा सस्टें का प्रॉब्लम है और बाकी आखरी में इसकी तीन तारे जो क्या वाब है इसका यह कवाई के जो ग्रेंट प्यानों जाए जिए अजी बेवी ग्रेंट बोलते हैं बेवी ग्रेंट ऑके अफ्टर डिसकांट की अभी डिसकांट कुछ है इस फाइनल अगर अगर आपको ट्रांस्पोर्टेशन करवाना है जिए अडिशनल ओके शर्मा जी तो मैं आपको पहले बताना चाहूंगा विएर्स को कि देरा टू-3 टाइपस ऑफ प्यानों पहले तो एक कहते हैं ग्रेंट प्यानों शेप होता है और दूसरा होता है अप्राइट प्यानों आप देख सकते खुला हुआ रख और यह खूब सारे अप्राइट प्यानो यह अपना बेसिक मॉडल ऑगा ग्रेंट का यह बिलकुल बेसिक है यह आप यह बहु सकते हैं कि हाइबरिड मोडल है है जिसमें हाँ शेप ग्रेंट प्यानों का दिया गया है वैसे इसका जो वोकिंग है तो जो अरीजिनल डिजिटल प्यानों हो मच इट सब्सक्षाब फ में प्यानों के यह लिए तो मैंने के थ्री मोड़ल बजाया था को इंसिदेंटली क हुआ जब मैंने विजिट किया तो एक फॉर्णर आयते तो फॉर्णर के समें मैंने फ़ार है कि तुनके अच्छा प्यानों लगा तो ने हाली कहल चेक दिया और प्यानों ले लिए तो एक हलकी सी स्पार्क जो आती थी ना ब्राइट वार्ब रिंगिंग को बहुत अच्छा स्वीट सांड यह है के 300 इसको उपन करते है क्या बात है ब्लैक कलर एक मिट इसको आप बोल करेंगे प्लीज I will not play a song क्योंकि copyright का you know scene आ जाता है जस्ट नॉर्मल क्या खनक है रेली लव इट अमेजिंग इदर आके जो है कुछ अलगी सा सीन हो जाता है कहते ने कि खो जाता हूं मैं शर्मा जी आप मेरे को एक चीज़ और बताइए कि जो प्यानों के यह मॉडल से चार्टिंग कितने के होते हो सबसे हाइएस्ट यहां पर पीक सबसे महंगा कॉन से शुरू हम करेंगे डिजिटल प्यानों से ओके डिजिटल में यह मॉडल है ओके उटेवल सेरी इस का प्यानों यह शुरू होते हैं सेवेंटी ताउजन से सब्सेंटी से जिटल यह आते हैं और रेंज ओफिफ्टी वं फिफ्टी ओगया फिफ्टी तुलाइट तक के रेंज मेरे पास इसका सी एल ट्वेंटी तुटीफाइब मोडल थ इसे पास से और जैसराइब ऑर जैसे है और जैसे वोन इस से बवैसिका मोडल है यह है 3,29,000 का कर 2.0.15 का वह जाने जो है प्राइट और जो किया बात है वरी नाइस दिस थीम मुजिक वर्ल्ड में हम लोग आके खो जाते हैं हलाकि पहले जो था यहाँ पर शोरुन था अभी क्या है यह थीम म्यूजिक स्कूल भी हो चुका है जब मैं ग्रेट 6 में था तो मेरा भी एक्जाम यहाँ पर ही हुआ था मुझे इतना याद है और यहाँ पर वाइट कलर का प्यानो था ब्राउन कलर का प्यानो और लाइन से अखरी तक प्यानो भी प्यानो थे अभी जो पूरा फॉर्मेट जो है चेंज हो गया यह खुला हुआ प्यानो सामने देख पार हूं मैं यह क्यों खुला है हमने ट्यूनिंग कर वाएं इसका अब बिल्कुल नेया ब्रांड निव पीस हाया है तो कि उसका ट्यूनिंग इन अच्छा लगा और जो यह जो GL10 है मोडल, यह जचकर में है, और इसका हाइस्ट मोडल है वो कहाँ लखा है, वो GL50 है हमारे पास अभी, जो अभी 22 लेक्स का है, 22 लेक्स का है, can I check the sound, कुछ प्यानो की बुक्स, अगर आप अगर प्यानो लवर है, तो यहां नहीं आए, तो आप समझे कहीं नहीं जा पहे है, हमारा अड्रेस है, A44, 2nd floor, लाजपत्नगर 2, लाजपत्नगर, लाजपत्नगर, मेट्रो स्टेशन के पिला नंबर 15 के पास, लाजपत्नगर, जी ल 50, लेट मीट्रै फॉर यू, होँएएएएएएएएएएएएएएएएएए, लुगर है, लाजपत्नगर कर दो कर दो कर दो कर दो क्या साउंड है बलब स्पीचलेस हो जाते है इन साउंड में ओके जी शर्मा जी बाबाए नाइस मीटिंग मिलते बहु जल्दी जरूर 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 मोस्ट अलपन तो कैसा लगा आपको प्यानू एंड प्यानू का जो सौंग प्ले किया था छोटा सा पीस रेली थीम मुज फोग या था वैं इतना प्यारा साउंड है कि मनी नहीं कर रहा था कि बाहर है बट कह सकते हैं कि वहीं काम करना घर भी जाना बहुत जल्दी फे रहेंगे यहां पर एंड आप भी जरूर विजिट करिएगा जब भी अगर डेली में नौव हैडिंग टू गुरु गुरु यह लाच पंदगर था अब गुरु ग्राम जाएंगे अब डेस्टिनी के पास में पहुच चुके हैं एक बजे का निकले निकले साड़े चार हो चुका है आगे लोकेशन में इते हैं यहां पर क्या सिच्वेशन है और सारे प्रोड़क्ट्स हैं फ्रीजर यह देखिए को बॉल्ड रूम होता है माइनस फॉर्टी डिग्री तक यह लेकर चला जाता है चीज तो थोड़ी हैवी डूटी लग रही है तो दिस इस अ वेराउस कह सकते कमर्शल किचन से रिलेटेड आपके पास यहां पर सब चीज मिलेगा बटलर का यह बटलर ग्रैंड है आपका ओवन हो, फ्रायर हो, एसी हो, कोल्ड रूम्स हो यह भाया लेकर जाते माल गुड प्रोडक्ट तो सुबा से बड़ी भूक लगी हुई है, अब जाके समय मिल पा रहा है, एक बज़े हम लोग निकले ते गड़ से कुछ खा पी के, तो अब हो गया है पांच हब्स, फिर से सेम लॉंग डे, अभी हम आये हैं, सेक्टर ट्वंटी सिक, आई थिंग, मोहली का फेस्ट्री ब आप सीधा जाएंगे घर, बच चुके है शाम के 611, जो है 400 किलो मेटर की ड्राइव है, अब हम बैठ जाएंगे उस सीट पे और चलाएंगे गाड़ी, देखिए सामने किता ट्रैफिक है, इट्स पीक टाइन, यह बेसिकली मुंबई एक्सप्रेस वेय है, जो सीधा मुंब मुंबई के लिए जाती है, और हम लोग इसी एक्सप्रेस हाइवे में चलेंगे, और मत्रा उतरेंगे फिजाते, मुंबई वालो, आजाए आपके शेहर में, कुभी कि गूगल जो है, वो कन्फूज में डाल देता है, समझ ही नहीं आ रहा है, यहां से लेफ्ट था, या प मुंबई हाइवे, डेली से डिरेक्ट मुंबई, अब यम इस पर यहां से मुत्रा तक जाएंगे, मुत्रा हमारे शाम की नगरी था, आगे है हमारा डूल प्लाजा, देखे कितनी हेवी लेन्स है, आइधिंगे कितनी होंगी, एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, 12 लेन्स, यहां पर तो फाइटर जेट उतर जा आराम से, जूट बोलो, बार बार जूट बोलो, तो आज हम लोग आ रहे हैं, डेली टू बागरा, वाया मत्रा रोड, असली पपू धावा, अम नकली पपू धावा भी कोई होता है क्या, बट इट्स लुक लाइक की, इंस्पारड बाई अमरीक सुक्देव, जो मूर्थल में है, यह ले लिया चाया कर टोकन, here you will get house of candy, खुब सारे candies हैं, then tables, इधर आपका कुलपी भी घरा, और इधर counters, exclusive chocolate outlet देखा तो चलो, देखते की कौन-कौन सी chocolates हैं, यहाँ पे, देखें boxes हैं, तरह तरह के chocolates हैं, चलो इन में से कुछ ट्राय करते हैं, प्यूकि रस्ते में जो है, नीन ना आए, इसलिए एक अध पीस लेते हैं, इसलिए chocolates चलते हैं घर की ओर, मत्वरा टोल, so we are driving from Delhi to Agra, वाय मत्वरा वरिंदावन, इनके टोल में 2-3 मिनिट होगे, यह करी नहीं रहा है, इसका है, अब जाके जो है लेके आए मशीन, यह बड़ी समस्या आती है, टोल प्लाजा पे, रेजड, शुकाबाद, टोल प्लाजा, तो friends, हमने लिया है, ब्रेक यह है, इटावा से पहले, सागर ग्रेंड करके है, रेस्टोरेंट, अच्छा है, ठीक ठाक है, और अब जारे है वापस घर को, काफी देर से ड्राइब करते करते, लगबख 432 किलो मीटर्स का सफर है, बस थोड़ा ही रह गया, अब हो गया है, आराम, करते हैं अब ड्राइब, इटावा टोल प्लाजा, यह हमारा इस ट्रिप का आखरी टोल प्लाजा है, के बाद हमारा होम टाउन और यह पड़ेगा, आज की जरनी बहुत लंबी थी, और बहुत अच्छे है रही, अब रात के बच चुके हैं, 12.40, सारा देन आपने देखा, सुबह से लेके, अभी तक आप व्लोग में जुड़े रहे, फेक्टरीज में गए, वेरहाउस गए, प्यानो भी देखने गए, जेट स्क्वेर का जो प्यानो का कुछ काम था, वो भी करने गए, साथी साथ, ट्रेवल भी किया, अब जो है, घर आ चुके हैं, सो, प्लीज डू लाइक, कमेंट, एंड शेयर, as well as, do watch the full episodes, always, I need your support, always, so, take care, bye-bye, good night, अब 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 अदर चलते हैं, घर के, गाड़ी खड़ी करते हैं, मिलते ह नए व्लोग के साथ, बावाई, गुड नाइट